नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Dabangg Lawyer यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका हर्षवर्धन भैया देशमुख। तो दोस्तों आज हम देखेंगे Pushpaben versus Narandas V Badiani का केस, जिसके साइटेशंस आपको देखने को मिलेंगे। केस नेम तो हमने पढ़ा, डेट ऑफ जजमेंट था nine twenty ninth March nineteen seventy nine. Citations पढ़ लो। बेंच था एस एम फैज़ अली, फैज़ल अली, सैयद मुर्तज़ा, सैयद मुर्तज़ा। तो चलिए सीधे फैक्ट्स के ऊपर बोलते हैं। Respondent number 1 had given a loan of 50,000 to the appellant under certain conditions. When the loan remained unpaid, respondent 1 filed a complaint under section 420 of the Indian Penal Code. तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि यहाँ पर एक आदमी ने किसी को, दूसरे आदमी को 50,000 का लोन दिया था ऑन सम कंडीशंस, लेकिन उसने क्या नहीं किया, वो मतलब रिपे नहीं किया उस लोन को, और इसलिए रिस्पोंडेंट, इसलिए क्या हुआ, जो पहले वाला आदमी था, यहाँ पर रिस्पोंडेंट नंबर 1 है, उसने क्या किया, सेक्शन 420 में, सेक्शन 420 के अनुसार उसके ऊपर केस फाइल कर दिया। फिर है during pendency of the complaint the parties reached, अभी तो मतलब Court, ये जो केस है अभी Court में, तो Court के दौरान क्या हुआ, उस मतलब during the pendency of the complaint the parties reached compromise. वो क्या हुआ, कॉम्प्रोमाइज़ पर मतलब उन्होंने उन मतलब उन्होंने उन, उन उनमें कॉम्प्रोमाइज़ हुआ, in which the appellants agreed to repay the loan with interest by a stipulated date. Based on this undertaking the magistrate allowed the parties to compound the case. तो बेसिकली मैजिस्ट्रेट के सामने उनका एक कॉम्प्रोमाइज़ हुआ कि वो क्या करेंगे, लोन को रिपे करेंगे और जो भी कुछ इंटरेस्ट होगा वो भी क्या होगा, मतलब भर दिया जाएगा। लेकिन क्या हो जाता है, however the appellants fail to honour their undertaking and did not repay the loan as agreed. In response, respondent number 1 move to high court seeking action against appellants for the contempt of court. अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ हुआ था, जो भी मैजिस्ट्रेट ने ऑर्डर भी दिया था, उसको क्या नहीं हुआ, उसको फॉलो नहीं किया गया, लोन अमाउंट पे नहीं किया गया, मतलब लोन अमाउंट जो था उसने रिपे नहीं किया। तो Court के ऑर्डर के भी बाद, ठीक है, Court ने ऑर्डर दिया था लेकिन उसने उसको फॉलो किया क्या नहीं किया। तो यहाँ पर सीधे तौर पर आपको क्या देखने को मिलता है, सिविल कॉन्टेम्प्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर इशू क्या था, whether the appellants committed a wilful disobedience of the undertaking given to the court, या फिर whether the appellants were guilty of civil contempt as defined in section 2B of the Contempt of Courts Act, और what type of sentence should be awarded in cases of civil court. तो यहाँ पर ये तीन इश्यूज आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आर्गूमेंट्स क्या है, अपीलेंट का क्या कहना था कि Actions did not amount to wilful disobedience of the court's order. तो यहाँ पर हमने विलफुली डिसोबीडियंस नहीं किया है। तो ये क्या है, एक डिफेंस है जो कि हमने सिविल कॉन्टेम्प्ट के डिफेंसेस में देखा था कि भाई मैंने विलफुली नहीं किया। As they had not intentionally violated the undertaking, ऐसा आर्गुमेंट्स किसने किए, अपेलेंट्स ने किए। They argued that imprisonment was not justified in this case. तो यहाँ पर इम्प्रिजनमेंट नहीं होना चाहिए। तो रिस्पोंडेंट्स आर्गूमेंट थे कि the respondent argued that the appellants had indeed committed wilful disobedience, कि उन्होंने कहा कि भाई उन्होंने सौ टका क्या किया है, विलफुल डिसोबीडियंस किया है, मतलब स्व इच्छा से उसने उस ऑर्डर का फॉलो नहीं किया, उस ऑर्डर को मतलब जो भी मतलब ऑर्डर को फॉलो नहीं किया, in short by failing to fulfil their undertaking and therefore they were guilty of civil contempt. तो इसलिए वो क्या है, सिविल कॉन्टेम्प्ट के लिए जिम्मेदार है। They also argued that the sentence of imprisonment was warranted. तो वो कहते हैं कि भाई इनको इम्प्रिजनमेंट मिलनी ही चाहिए। तो डिसीजन ऑफ द कोर्ट क्या था, the court found that the appellants had committed wilful disobedience of the court's orders and were guilty of civil contempt. तो उन्होंने विलफुल डिसोबीडियंस किया है और वो सिविल कॉन्टेम्प्ट के लिए जिम्मेदार है, ऐसा कोर्ट का डिसीजन था। फिर उन्होंने क्या किया, sentence of imprisonment was not justified under section twelve three of the contempt of court. Instead appellants were sentenced to pay fine of rupees one thousand each with a provision of fifteen days of simple imprisonment in case of default. तो यहाँ पर आपको पनिशमेंट क्या देखने को मिलती है, तो थाउजेंड रुपीज़ का फाइन, और अगर वो फाइन नहीं पे कर सके तो फिफ्टीन डेज़ का simple imprisonment in case of default. ठीक है, तो इस तरीके से कोर्ट का डिसीजन आया था। तो आई होप आपको केस समझ में आया हो। कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट कर लो या मुझे मैसेज कर लो at the Dabangg lawyer Instagram page पर। इसकी जो पीडीएफ है आपको Telegram चैनल पर मिलेगी, लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दी गई है Telegram चैनल की, जाके देख लो। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में।